Welcome to LearnTogether. मेरा नाम है संजना और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं राजपूत काल से संबंधित प्रश्न को। ये प्रश्न बिहार शिक्षक भर्ती, bihar daroga, बिहार एसएससी या फिर इसके साथ साथ भारत में होने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें हम सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो भी राजपूत काल से संबंधित होंगे। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो हम लोग आते हैं अपने प्रश्न पर। हमारा जो पहला प्रश्न है, प्रश्न हमारा है कि चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे किसके मध्य हुआ? चंदावर का युद्ध किसके मध्य हुआ? तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि प्रश्न में से ही एक और प्रश्न निकल करके आ रहा है और वो प्रश्न क्या है? ये प्रश्न है कि चंदावर का युद्ध कब हुआ? क्या हुआ कि चंदावर का जो युद्ध है, ये युद्ध हुआ कब? तो ये युद्ध हुआ ग्यारह सौ चौरानवे में। ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध हुआ। अब हमें बताना है कि ये किसके किसके बीच में हुआ? भीम द्वितीय एवं मोहम्मद गोरी के बीच, जयचंद एवं मोहम्मद गोरी के बीच, पृथ्वीराज तृतीय एवं मोहम्मद गोरी के बीच, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चंदावर का युद्ध जो है वो किसके किसके मध्य हुआ? तो ये युद्ध जो हुआ था वो जयचंद एवं मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था। जयचंद एवं मोहम्मद गोरी के बीच में चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में लड़ा गया था। इस युद्ध में मोहम्मद गोरी ने जयचंद को पराजित कर दिया और जयचंद की हत्या भी कर दी, यानी जयचंद इस युद्ध में मारा गया। तो जयचंद जो है ये किस युद्ध में मारा गया? तो ये चंदावर के युद्ध में मारा गया और इस ये क्या हो गया, पृथ्वीराज से इसमें पराजित हो गया था। जयचंद कहाँ का राजा था? तो जयचंद राजा था कन्नौज का। कहाँ का राजा था? कन्नौज का राजा था जयचंद। अगर आपसे कोई ये पूछ दे कि जयचंद जो था वो किस राजवंश से था, जयचंद के बारे में अगर कोई आपसे पूछे कि जयचंद किस राजवंश से था, तो ये भी आप लोग देखेंगे कि ये किस राजवंश से था, तो ये था गहड़वाल वंश से। कौन से वंश से? गहड़वाल वंश से संबंधित था और कन्नौज का राजा था, जिसकी ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में चंदावर के युद्ध में मृत्यु हो गई थी। वो चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी से पराजित हुआ था। किस पाल शासक को गुजराती कवि सोडूढल ने उत्तरापथ स्वामीन कहा? गुजराती कवि सोडूढल ने, गुजराती कवि सोडूढल ने किसे उत्तरापथ स्वामीन कहा? तो किस पाल शासक को उसने कहा? गोपाल को, देवपाल को, धर्मपाल को, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा धर्मपाल को।
पूर्व मध्यकालीन भारतीय इतिहास में 750 ईस्वी से 1200 ईस्वी तक का समय मुख्यतः माना जाता है। उत्तर भारत के संदर्भ में ये पूछ रहा है। उत्तर भारत के संदर्भ में पूर्व मध्यकालीन भारतीय इतिहास में जो 750 ईस्वी से लेकर के 1200 ईस्वी का जो समय है, यह मुख्यतः कौन सा काल माना जाता है? तो राजपूत काल माना जाता है, भारत पर तुर्क आक्रमण का काल माना जाता है, संक्रमण काल माना जाता है या फिर उपयुक्त में से सभी। ये कौन सा काल माना जाता है? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि 750 ईस्वी से लेके 1200 ईस्वी तक का जो समय है ये उत्तर भारत के संदर्भ में राजपूत काल माना जाता है। कौन सा काल? राजपूत काल माना जाता है। 750 ईस्वी में बंगाल के पाल वंश के स्थापना स्थापना करने वाले गोपाल ऐसे शासक थे जिन्हें, तो सवाल हमारा क्या है, 750 ईस्वी में बंगाल के पाल वंश की स्थापना करने वाले गोपाल ऐसे शासक थे जिन्हें संपन्न वर्ग के लोगों ने चुना, बगैर संघर्ष के राजा घोषित किया गया, सामंती सरदारों ने चुना, उपर्युक्त में से सभी। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे यहाँ पर कि पाल वंश जो है तो इसका साम्राज्य कहाँ पर था? तो पाल वंश का जो शासन था वो कहाँ पर था? ये बंगाल में था। कहाँ था? बंगाल में था। अब पाल वंश की स्थापना किसने की? तो पाल वंश की स्थापना गोपाल ने की। यहाँ पे क्या बोल रहा है? स्थापना करने वाले गोपाल ने। और पाल वंश की स्थापना अब हम लोग देखेंगे हुई कब थी? तो 750 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 750 ईस्वी में हुई थी। तो अब ये कैसे शासक थे? तो संपन्न वर्ग के लोगों द्वारा चुने गए थे, बगैर संघर्ष के राजा घोषित किए गए थे, सामंती सरदार द्वारा चुने गए थे या फिर उपर्युक्त में से सभी। तो हमारा जो यहाँ पर सही जवाब होगा ये क्या होगा? ये सामंती सरदारों के द्वारा चुने गए थे। 712 ईस्वी में सिंध पर आक्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था? तो ये हमें बताना है कि 712 ईस्वी में सिंध पर अरबों का जब आक्रमण हुआ तो वहाँ का शासक कौन था? तो यहाँ से एक चीज़ हम लोग देखेंगे कि जब सिंध पर आक्रमण हुआ, यानी सिंध पर आक्रमण कब हुआ, अगर कोई पूछे कि सिंध पर आक्रमण कब हुआ तो हमें क्या बताना है कि ये 712 ईस्वी में हुआ। सिंध पर आक्रमण कब हुआ? 712 ईस्वी में हुआ। लेकिन उस समय सिंध का शासक कौन था? चच था, राय साहनी था, दाहिर दाहिरियाह था या फिर दाहिर था। यहाँ का शासक कौन था? तो हम लोग देखेंगे कि यहाँ का जो शासक था वो कौन था? राजा दाहिर था। कौन था? राजा दाहिर था। और यही 712 ईस्वी में, यही 712 ईस्वी में सिंधु नदी के किनारे राजा दाहिर की मृत्यु भी हो गई। सिंधु नदी के किनारे क्या हो गई? राजा दाहिर की मृत्यु भी हो गई 712 ईस्वी में।
प्रतिहार स्वयं को डैश का वंशज मानते थे, जो राम के प्रतिहार अर्थात द्वारपाल थे। तो यहाँ पर बताना है कि प्रतिहार स्वयं को किसका वंशज मानते थे, जो कि राम के प्रतिहार यानी कि द्वारपाल थे। तो ये बताना है यहाँ पर हमें। तो ये चंद्र के वंशज मानते थे, लक्ष्मण के वंशज खुद को मानते थे, सूर्य के वंशज मानते थे, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर प्रश्न को पढ़ेंगे तो ही हमें जवाब मिल जाएगा कि प्रतिहार स्वयं को किसका वंशज मानते थे, जो राम के प्रतिहार थे अर्थात द्वारपाल थे। तो राम के द्वारपाल कौन थे? यहाँ पर राजा रामचंद्र यानी कि रामायण वाले राम की बात हो रही है। तो राम के जो द्वारपाल थे तो वो लक्ष्मण को माना गया है, उनके भाई लक्ष्मण को माना गया है। तो प्रतिहार थे, ये खुद को लक्ष्मण का वंशज मानते थे। किसका वंशज? लक्ष्मण का वंशज, यानी कि रामायण काल के जो राम थे उनके भाई, उनके छोटे भाई लक्ष्मण का वंशज प्रतिहार स्वयं को मानते थे। और ये हमें कैसे पता चलता है? तो ग्वालियर शिलालेख के अनुसार। किसके अनुसार? तो ग्वालियर शिलालेख, ग्वालियर शिलालेख के अनुसार हम लोग देखेंगे तो रामायण के सहनायक और राम के भाई लक्ष्मण के वंशज थे। ग्वालियर शिलालेख के अनुसार ये पता चलता है कि प्रतिहार जो थे वो किसके वंशज थे? लक्ष्मण के वंशज थे। तो यहाँ अब हम लोग अगला प्रश्न देखेंगे। सर्वप्रथम भारत में जजिया कर लगाने का श्रेय सिंध के विजेता मोहम्मद बिन कासिम को दिया जाता है। जजिया कर लगाने का श्रेय सबसे पहले किसे दिया जाता है? तो सिंध विजेता मोहम्मद बिन कासिम को दिया जाता है। ठीक है, मोहम्मद बिन कासिम को। उसने किस वर्ग को इस कर से पूर्णतः मुक्त रखा? तो सबसे पहले अगर कोई पूछे कि सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था, तो ये मोहम्मद बिन कासिम ने लगाया था। सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? तो मोहम्मद बिन कासिम ने लगाया था। मोहम्मद बिन कासिम कहाँ का विजेता था? तो ये सिंध विजेता था। और इसने सबसे पहले क्या किया था? जजिया कर लगाया था। अब हम लोग देखेंगे कि इसने किस वर्ग को पूर्णतः इस कर से मुक्त रखा था। तो ब्राह्मणों को, निम्न जाति के लोगों को, मुसलमानों को या फिर बौद्धों को। ब्राह्मणों को, निम्न जाति के लोगों को, मुसलमानों को या फिर बौद्धों को। तो सर्वप्रथम भारत में जजिया कर लगाने का श्रेय सिंध विजेता मोहम्मद बिन कासिम को जाता है और उसने हिंदू समाज के ब्राह्मण जाति को, हिंदू समाज के ब्राह्मण जाति पर ये टैक्स नहीं लगाया था, जजिया कर नहीं लगाया था। तो हिंदू समाज के ब्राह्मण जाति पर उसने टैक्स नहीं लगाया था।
कर्पूरी मंजरी नाटक के रचयिता राजशेखर को किस प्रतिहार शासक ने संरक्षण दिया? तो यहाँ पर हमारा प्रश्न और देखते हैं, कर्पूरी मंजरी नाटक के रचयिता कौन है? कर्पूरी मंजरी नाटक के रचयिता कौन है? तो ये है राजशेखर। कौन है? राजशेखर हैं। और इन्हें किस प्रतिहार शासक ने संरक्षण दिया? तो ये किस प्रतिहार शासक के संरक्षण में थे? महेंद्रपाल प्रथम, मिहिर भोज प्रथम, नागभट्ट प्रथम या फिर नागभट्ट द्वितीय। तो इसका सही जवाब हो जाएगा महेंद्रपाल प्रथम। तो अब अगर कोई पूछ दे कि महेंद्रपाल प्रथम जो है ये किस राजवंश से संबंधित थे, तो ये प्रतिहार वंश से संबंधित थे। तो यहाँ पर प्रश्न हम लोग क्या क्या देखें, कर्पूरी मंजरी नाटक के रचयिता कौन है? तो राजशेखर हैं। राजशेखर किसके दरबार में थे? तो महेंद्रपाल प्रथम के दरबार में थे। महेंद्रपाल प्रथम किस राजवंश से संबंधित है? तो ये प्रतिहार राजवंश से संबंधित है। ढिल्लिका या फिर दिल्ली नगर की स्थापना की थी। तो दिल्ली नगर की स्थापना किसने की थी, जिसे ढिल्लिका भी कहा जाता है, दिल्लिका भी कहा जाता है? तो इसकी स्थापना किसने की थी? परमारों ने, प्रतिहारों ने, चौहानों ने या फिर तोमरों ने? दिल्ली नगर की स्थापना की थी किसने की थी? तो दिल्ली नगर की स्थापना की थी तोमरों ने। किसने? तोमरों ने की थी। किस विदेशी यात्री ने गुर्जर प्रतिहार वंश की अलगुजर एवं इस वंश के शासक को बैरा कहा कहकर पुकारा? किस विदेशी शासक ने गुर्जर प्रतिहार वंश की अलगुजर एवं इस वंश के शासकों को बैरा कहकर के पुकारा? वो कौन सा विदेशी यात्री था? तो अल मसूदी, अलबरूनी, सुलेमान, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या होगा? अल मसूदी। क्या होगा? अल मसूदी। अल मसूदी ने गुर्जर प्रतिहार वंश को अलगुजर एवं यहाँ के शासकों को बैरा कह करके पुकारा। उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ टावर ऑफ विक्टोरी का निर्माण करवा कराया था? तो उस शासक का नाम बताना है जिसने विजय स्तंभ या फिर टावर ऑफ विक्टोरी का निर्माण करवाया था। तो ये कौन थे? राणा रतन सिंह, राणा हमीर, राणा कुंभा, राणा सांगा। उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? तो उस शासक का नाम यहाँ पर बताना है कि उस शासक का नाम क्या था जिसने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। तो वो कौन था? वो था राणा कुंभा। कौन था? राणा कुंभा।
अब अगर कोई आप लोगों से ये पूछ दे कि विजय स्तंभ का निर्माण कब हुआ था, तो विजय स्तंभ का निर्माण जो है ये 1440 से लेकर के 1448 के बीच हुआ था। 1440 से लेके 1448 के बीच में विजय स्तंभ का निर्माण हुआ था। विजय स्तंभ अगर कोई पूछ दे कि कहाँ पर है, तो ये राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है। कहाँ पर स्थित है ये? तो ये राजस्थान के चित्तौड़ चित्तौड़गढ़ में स्थित है विजय स्तंभ, ठीक है। और इसे किसने बनवाया था? तो ये तो हम लोग देख लिए कि मेवाड़ नरेश राणा कुंभा ने इसे बनवाया था। कल्हण कृत राज तरंगिणी में कुल कितने तरंग हैं? दस तरंग हैं, ग्यारह तरंग है, आठ तरंग है या फिर नौ तरंग है। कल्हण कृत राज तरंगिणी में कुल कितने तरंग हैं? तो दस, ग्यारह, आठ, नौ, कितने तरंग इसमें मिलेंगे? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि कल्हण कृत जो राज तरंगिणी है उसमें आठ तरंग है। कितने तरंग है? आठ तरंग है। कुल कितने तरंग है? आठ तरंग। तरंग जो यहाँ पर बोल रहा है तो तरंग का अर्थ क्या होता है? अध्याय होता है। क्या होता है? अध्याय होता है। तरंग का अर्थ होता है अध्याय। तो इसमें कुल कितने अध्याय हैं? आठ अध्याय हैं। और अगर कोई इसमें पूछ दे कि कितने श्लोक, तो इसमें श्लोकों की जो संख्या है वो कितनी है? तो अठहत्तर सौ छब्बीस श्लोक हैं इसमें। कितने? अठहत्तर सौ छब्बीस कुल इसमें श्लोक हैं। और अगर कोई पूछ दे कि कल्हण के जो राज तरंगिणी है इसका विषय क्या है, तो इसका विषय क्या है? तो इसमें क्या है? इसमें कश्मीर का इतिहास है। इसमें क्या है? कश्मीर का इतिहास आपको देखने को मिलेगा। निम्नलिखित में से भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था? भारत पर पहली बार आक्रमण करने वाला कौन था? अरब, तुर्क, अफगान या फिर मंगोल। इनमें से कौन थे जिन्होंने भारत पर सबसे पहले आक्रमण किया? तो भारत पर सबसे पहले आक्रमण करने वाले अरब थे। मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? मोढेरा का जो सूर्य मंदिर है वो किस राज्य में स्थित है? उड़ीसा में, बंगाल में, बिहार में, गुजरात में। मोढेरा का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो ये उड़ीसा में, बंगाल में, बिहार में या फिर गुजरात में कहाँ पर स्थित है? तो ये गुजरात में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? गुजरात में स्थित है। अब हम लोग देखेंगे कि गुजरात में कहाँ स्थित है, तो गुजरात में पाटन नामक जगह पर स्थित है। गुजरात में पाटन नामक जगह पर स्थित है। और इसका निर्माण अब हम लोग देखते हैं कि किसने करवाया था। तो इसका निर्माण सोलंकी शासक भीमदेव ने करवाया था। सोलंकी शासक, इसका निर्माण जो है ये सोलंकी शासक थे, सोलंकी शासक भीमदेव ने देव ने इसका निर्माण करवाया था। और भीमदेव ने इसका निर्माण कब करवाया था? तो 1026 ईस्वी में इसका निर्माण करवाया था। चूँकि सोलंकी शासक जो थे वो सूर्यवंशी थे और सूर्य देवता को अपना कुल देवता मानते थे, तो इसीलिए इन लोगों ने सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया था। तो मोढेरा का जो सूर्य मंदिर है ये सोलंकी शासक भीमदेव के द्वारा बनवाया गया है और ये कहाँ पर है? तो गुजरात के पाटन में स्थित है। पृथ्वीराज रासो निम्नलिखित में से किसने लिखा था? तो ये चंद्रबरदाई ने, वाणभट्ट ने, भवभूति ने या फिर जयदेव ने। तो पृथ्वीराज रासो जो है ये किसने लिखा था? तो ये लिखा था चंद्रबरदाई ने। किसने लिखा था? चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो लिखा था। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि पृथ्वीराज रासो जो है ये चंद्रबरदाई के द्वारा रचित है और ये किस भाषा में लिखा गया है। अगर कोई आपसे पूछ दे कि पृथ्वीराज रासो जो है ये किस भाषा में लिखा गया है, तो ये हिंदी भाषा में लिखा गया है। किस भाषा में है? हिंदी भाषा में लिखा गया है पृथ्वीराज रासो। और ये जो चंद्रवरदाई थे ये कौन थे? तो ये पृथ्वीराज के बचपन के मित्र भी थे और उनके राजकवि भी थे। तो इस प्रकार से चंद्रबरदाई ने पृथ्वीराज रासो की रचना की थी हिंदी भाषा में। ओदंतपुरी विश्वविद्यालय का संस्थापक था। ओदंतपुरी विश्वविद्यालय का संस्थापक था। तो ओदंतपुरी विश्वविद्यालय का संस्थापक कौन था ये हमें बताना है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे ओदंतपुरी विश्वविद्यालय है कहाँ पर। तो ये बिहार के, कहाँ पर? बिहार के बिहार शरीफ नालंदा जिला का जो मुख्यालय है वहीं पर ओदंतपुरी विश्वविद्यालय स्थित है। अब इसका संस्थापक कौन था? तो धर्मपाल, महिपाल, गोपाल या फिर देवपाल। इसका संस्थापक कौन था? तो ओदंतपुरी विश्वविद्यालय जो है ये कहाँ पर है? तो ये बिहार में स्थित है। और प्राचीन बिहार का नाम भी औदंतपुरी था, जिसे औदंतपुरी, उदंतपुरी, उदंतपुरी के नाम से भी जाना जाता था। तो ये बंगाल और बिहार का जो संयुक्त क्षेत्र था उस पर पाल वंश का शासन था और पाल वंश के जो संस्थापक थे गोपाल, पाल वंश के संस्थापक गोपाल ने ही औदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। कब? तो 8वीं शताब्दी के मध्य में। कब की थी? तो 8वीं शताब्दी के मध्य में उन्होंने औदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। वर्ष 1100 ईस्वी में निर्मित मंदिर जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर प्रधानता रखता है कौन सा है? कब की बात हो रही है? तो वर्ष 1100 ईस्वी में निर्मित है, जो भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर प्रधानता रखता है वह मंदिर कौन सा है? भुवनेश्वर लिंगराज मंदिर है, मुक्तेश्वर का मंदिर है, राजा रानी मंदिर है या फिर कंदरिया महादेव का मंदिर है। तो इसका सही जवाब जो होगा ये होगा भुवनेश्वर लिंग, लिंगराज का मंदिर। तो भुवनेश्वर लिंगराज का जो मंदिर है ये कब निर्मित किया गया था? तो ये निर्मित किया गया था वर्ष 1100 ईस्वी में इसको निर्मित किया गया था और ये भुवनेश्वर के अन्य मंदिरों पर प्रधानता रखता है भुवनेश्वर लिंगराज मंदिर। जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण मिलता है। तो हमें बताना है कि जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण जो है ये कहाँ मिलता है? पुरी में, वाराणसी में, दिलवाड़ा में या फिर खजुराहो में। जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण जो है ये हमें दिलवाड़ा में मिलता है। कहाँ पे मिलेगा? दिलवाड़ा में। दिलवाड़ा मंदिर कहाँ पर स्थित है? अब हमें बताना है कि दिलवाड़ा मंदिर जो है ये कहाँ पर स्थित है, ये चीज़ हमें बताना है। तो हम लोग देखेंगे कि अभी हम लोग इसके पहले प्रश्न में देखें कि जैन वास्तुकला का प्राचीनतम उदाहरण कहाँ पर मिलता है, तो ये दिलवाड़ा में मिलता है। तो अब अगला प्रश्न हमारा है कि दिलवाड़ा मंदिर जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये इंदौर में है, आबू पर्वत पर है, श्रवण बेलगोला में है या फिर पारसनाथ पर्वत पर है। तो दिलवाड़ा मंदिर जो है ये आबू पर्वत पर है। कहाँ पर है? आबू पर्वत पर स्थित है। खजुराहो के मंदिर का संबंध है। खजुराहो के मंदिर का जो संबंध है वो किससे है? वैष्णव संप्रदाय से, शैव संप्रदाय से, जैन संप्रदाय से या ए, बी और सी तीनों से। तो खजुराहो का जो मंदिर है इसका संबंध वैष्णव संप्रदाय से भी है, शैव संप्रदाय से भी है और जैन संप्रदाय से भी है। तो इसलिए इसका सही जवाब जो होगा वो क्या हो जाएगा? ए, बी और सी तीनों। तो इसका सही जवाब होगा ए, बी और सी तीनों। खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण किसने किया था? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ये बुंदेला राजपूत ने इसका निर्माण किया था, चंदेल राजपूत ने किया था, कोल्हर ने किया था या फिर सिंधिया ने किया था।
खजुराहो स्थित मंदिर का निर्माण किसने किया था? तो खजुराहो स्थित मंदिर का निर्माण जो है ये चंदेल राजपूतों ने किया था। चंदेल राजपूतों ने खजुराहो स्थित मंदिर का निर्माण कब से कब तक किया था? तो ये भी पूछ सकता है। तो 950 से लेकर के 1050 ईस्वी के बीच में खजुराहो स्थित मंदिरों का निर्माण चंदेल राजाओं ने किया था। गुर्जर प्रतिहार के उज्जैनी शाखा का संस्थापक कौन था? तो ये मिहिर भोज था, नागभट्ट था, हरिश हरिश्चंद्र था या फिर नागभट्ट प्रथम था। मिहिर भोज, नागभट्ट द्वितीय, नागभट्ट प्रथम या फिर हरिश्चंद्र, इनमें से कौन था? तो गुर्जर प्रतिहार वंश के उज्जैनी शाखा का संस्थापक कौन था? तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ये नागभट्ट प्रथम था। कौन था? नागभट्ट प्रथम था। गुर्जर प्रतिहार के उज्जैनी शाखा का जो संस्थापक था वो नागभट्ट प्रथम था। विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? तो विजय स्तंभ जो है ये कहाँ स्थित है? तो चित्तौड़गढ़ में, सिकरी में, दिल्ली में या फिर झांसी में। तो आ, विजयगढ़, सॉरी विजयगढ़ जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो विजयगढ़ जो है ये चित्तौड़गढ़, सिकरी में, दिल्ली में या फिर झांसी में कहाँ पर स्थित है? तो इससे संबंधित प्रश्न को हम इसके पहले डिस्कस कर चुके हैं और डिस्कशन में हमें ये पता चला कि विजय स्तंभ कहाँ है, तो ये चित्तौड़गढ़ में है। कहाँ है विजय स्तंभ? चित्तौड़गढ़ में है। लिंगराज मंदिर की नींव डाली थी, तो इसकी नींव नरसिंह देव ने डाली थी, प्रताप रुद्रदेव ने डाली थी, यताति केसरी ने डाली थी या फिर लाला तेंदु केसरी ने डाली थी। लिंगराज मंदिर की नींव डाली थी किसने? तो नरसिंह देव ने, प्रताप रुद्रदेव ने, यताति केसरी ने या फिर लाला तेंदु केसरी ने। किसने? तो हमारा सही जवाब हो जाएगा यताति केसरी ने। किसने? यताति केसरी ने। लिंगराज का मंदिर अगर कोई पूछे कि ये कहाँ पर है तो आप लोग क्या बताएंगे कहाँ पर है? तो लिंगराज का जो मंदिर है ये कहाँ पर है? तो ये भुवनेश्वर में है। कहाँ पर है? भुवनेश्वर में स्थित है। भुवनेश्वर का सबसे बड़ा मंदिर है लिंगराज का मंदिर। कायस्थों का एक जाति के रूप में प्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? कायस्थों का जाति के रूप में प्रथम उल्लेख कहाँ मिलेगा? तो ओशमन स्मृति में, स्कंद पुराण में, याज्ञवल्क्य स्मृति में या फिर पराशर स्मृति में। तो कायस्थों का जाति के रूप में प्रथम उल्लेख जो है ये ओशमन स्मृति में मिलता है। सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईस्वी में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था?
सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईस्वी में महमूद गजनवी ने जब आक्रमण किया था तो उस समय गुजरात का शासक कौन था? भीमदेव द्वितीय था, भीमदेव प्रथम, मूलराज प्रथम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि सोमनाथ कहाँ पर है। तो सोमनाथ जो है ये कहाँ पर है? तो ये गुजरात में स्थित है। अब हमें ये बताना है कि यहाँ पर किसने आक्रमण किया था? तो महमूद गजनी, गजनबी ने आक्रमण किया था। किसने? महमूद गजनबी ने आक्रमण किया था। कब? तो 1025 ईस्वी में। तो पूछेगा कि महमूद गजनवी ने सोमनाथ पर कब आक्रमण किया था? तो 1025 ईस्वी में आक्रमण किया था। और इसके आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? तो गुजरात का जो शासक था वो था भीमदेव प्रथम। कौन था? भीमदेव प्रथम था। कश्मीर पर लगभग 50 वर्षों तक शासन करने वाली, लगभग 50 वर्षों तक शासन करने वाली रानी दिद्दा मूल रूप से किस वंश की राजकुमारी थी? तो रानी दिद्दा, यहाँ पर क्या बोल रहा है, रानी दिद्दा ने कब तक शासन किया? तो 50 वर्षों तक शासन किया। कहाँ पर शासन किया? तो कश्मीर पर शासन किया। तो ये किस वंश से संबंधित थी? ये किस वंश की थी? उत्पल उत्पल वंश की, लोहार वंश की, कारकोट वंश की या इनमें से कोई नहीं। रानी दिद्दा जो थी ये किस वंश से संबंधित थी और इन्होंने 50 वर्षों तक कश्मीर पर शासन किया था? तो ये लोहार वंश से संबंधित थी। किससे? लोहार वंश से संबंधित थी। हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा किसने लिखी? हिंदू विधि पर एक पुस्तक लिखी गई है मिताक्षरा। तो मिताक्षरा के लेखक कौन है? मिताक्षरा के लेखक जो है वो कौन है? विज्ञानेश्वर है, कंबन है, नयन चंद है, अमोघ वर्ष है। हिंदू विधि पर एक पुस्तक मिताक्षरा लिखी गई है। मिताक्षरा के लेखक कौन है? तो मिताक्षरा के लेखक विज्ञानेश्वर हैं। कौन है? विज्ञानेश्वर हैं। तो अगर आपसे कोई पूछ दे कि विज्ञानेश्वर जो थे ये किसके दरबार में रहते थे, ये किसके दरबार को सुशोभित करते थे, तो यहाँ पर इसका जवाब क्या हो जाएगा? विक्रमादित्य षष्ठ। विक्रमादित्य षष्ठ के दरबार में ये रहते थे। और अगर कोई पूछ दे कि विज्ञानेश्वर का जन्म कहाँ पर हुआ था, यानी कि विज्ञानेश्वर का जो जन्म है वो किस राज्य से संबंधित है, राज्य ही जहाँ तक पूछना चाहिए, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? कर्नाटक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कर्नाटक। ये कर्नाटक से संबंधित है। कर्नाटक में गुलबर्ग के पास में उनका जन्म हुआ था, तो इस चीज़ को ध्यान में रख लेंगे।
किसने स्मृति ग्रंथ दान सा, दान सागर एवं ज्योति ग्रंथ अद्भुत सागर की रचना की? स्मृति ग्रंथ स्मृति ग्रंथ दान सागर और ज्योति ग्रंथ अद्भुत सागर की रचना जो है ये किसने की? विजय सेन, बल्लाल सेन, सामंत सेन, इनमें से कोई नहीं। विजय सेन, बल्लाल सेन, सामंत सेन, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बल्लाल सेन। ब्लैक पैगोडा है, हमें बताना है कि ब्लैक पैगोडा जो है वो कहाँ पर है? कोणार्क में, मदुरै में, मिस्र में, श्रीलंका में। ब्लैक पैगोडा कहाँ पर है? तो ब्लैक पैगोडा है कोणार्क में। कहाँ है? कोणार्क में है। हम लोग बार बार जैसे कि कोणार्क का नाम सुनते हैं, कोणार्क का सूर्य मंदिर, ब्लैक पैगोडा कहाँ है? तो कोणार्क में है। तो ये कोणार्क आखिर है कहाँ? अगर आप लोगों से ये पूछ दे कि कोणार्क जो है ये किस राज्य में है, तो हमें क्या बताना पड़ेगा कि ये किस राज्य में है? तो कोणार्क जो है ये कहाँ पर है? तो ये है उड़ीसा में। कहाँ पर है? उड़ीसा में। उड़ीसा के कहाँ पर? तो पुरी जिला में है। उड़ीसा के पुरी जिला में कोणार्क स्थित है। किसने कुलीन प्रथा, कुलीनतावाद का आरंभ किया? तो ये विजय सेन ने किया, लक्ष्मण सेन ने किया, बल्लाल सेन ने किया या फिर सामंत सेन ने किया। कुलीन प्रथा या फिर कुलीनतावाद का आरंभ जो है ये किसने किया? तो ये बल्लाल सेन ने किया। किसने? बल्लाल सेन ने किया। राजस्थान के इतिहास का प्रणेता किसे कहा जाता है? राजस्थान के इतिहास का प्रणेता जो है ये किसे कहा जाता है? कनिंघम को, विलियम जोन्स को, कर्नल टॉड को या फिर जदुनाथ सरकार को। राजस्थान के इतिहास का जो प्रणेता है ये किसे कहा जाता है? तो ये कर्नल टॉड को कहा जाता है। कर्नल टॉड को राजस्थान के इतिहास का प्रणेता कहा जाता है। सेन वंश का संस्थापक कौन था? सेन वंश का संस्थापक विजय सेन, बल्लाल सेन, सामंत सेन, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर हमारा जो सही जवाब हो जाएगा वो क्या होगा? सामंत सेन। क्या होगा? सामंत सेन। सेन वंश का संस्थापक जो था वो कौन था? सामंत सेन था। लेकिन यही प्रश्न को अगर और डीप में जाकर के पूछे कि सेन वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था, अगर यहाँ पर हमसे पूछ देता है वास्तविक संस्थापक, वास्तविक संस्थापक अगर पूछ देगा तो सेन वंश का वास्तविक संस्थापक कौन है? तो ये हेमंत सेन है। कौन है?
हेमंत सेन होगा, ठीक है। तो अगर पूछेगा कि सेन वंश का संस्थापक कौन है तो सामंत सेन। अगर पूछ दे कि सेन वंश का वास्तविक संस्थापक कौन है तो ये क्या हो जाएगा? हेमंत सेन। कौन सुमेलित नहीं है? हमें बताना है कि इनमें से कौन सुमेलित नहीं है। तो गढ़वाल, चंद्रदेव, राष्ट्रकूट, विजयालय, चंदेल, नन्नुफ चंदेल या फिर कलचूरी, कोंकण। तो कौन इसमें है जो सुमेलित नहीं है? तो इसमें राष्ट्रकूट विजयालय जो है ये सुमेलित नहीं है। पाल वंश के पतन के बाद बंगाल का राजनीतिक नेतृत्व प्रदान किया। पाल वंश का जब पतन हो गया तो उसके बाद बंगाल को राजनीतिक नेतृत्व प्रदान करने वाले कौन थे? शर्की सुल्तान थे, खलजी, सेन वंश या फिर इनमें से कोई नहीं। राजनीतिक नेतृत्व प्रदान किया किसने? बंगाल को राजनीतिक नेतृत्व प्रदान किया पाल वंश के पतन होने के बाद शर्की सुल्तान ने, खलजी ने, सेन वंश ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमारा सही जवाब हो जाएगा सेन वंश ने। हरिकेली नाटक का रचयिता है, तो ये हरकेली नाटक के जो रचयिता हैं वो कौन है? तो परमार शासक भोज, चौहान शासक विग्रहराज विसलदेव, प्रतिहार शासक भोज, इनमें से कोई नहीं। तो हरिकेली नाटक के जो रचयिता है वो है चौहान शासक विग्रहराज चतुर्थ या फिर विग्रहराज विसलदेव। हरिकेली नाटक के जो रचयिता हैं वो चौहान शासक विग्रहराज विसलदेव हैं या फिर विग्रहराज चतुर्थ हैं। अब हम लोग देखेंगे कि हरिकेली नाटक जो है ये किस भाषा में लिखा गया। अगर इसकी हम लोग बात करें तो इसकी भाषा क्या थी? हरिकेली नाटक की जो भाषा है ये क्या थी? तो संस्कृत भाषा में लिखी गई है। किस भाषा में? संस्कृत भाषा में लिखी गई है ये। और ये जो नाटक है ये भैरवी के किरातार्जुनीयम पर आधारित है। भैरवी के किरातार्जुनीयम पर क्या है? आधारित है ये नाटक। रामपाल चरित की रचना किसने की? तो ये कौटिल्य ने की, संध्याकर नंदी ने की, कालिदास ने की या फिर विज्ञानेश्वर ने की। तो रामपाल चरित की रचना जो है ये संध्याकर नंदी ने की। किसने? संध्याकर नंदी ने की। किस नाटक के कुछ अंश अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद की दीवारों पर अंकित है? वो कौन सा नाटक है जिसका कुछ अंश जो है वो अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो मस्जिद है उसकी दीवारों पर अंकित है? नागानंद, मालती माधव, हरिकेली, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि हरिकेली, हरिकेली नाटक जो है इसका कुछ अंश जो है वो अढ़ाई दिन के झोपड़ा मस्जिद की दीवारों पर अंकित है।
तो जैसे कि अभी अभी हम लोगों ने देखा कि हरिकेली नाटक के रचयिता कौन है, तो हरिकेली नाटक के रचयिता कौन है? तो ये चौहान वंश के जो राजा थे विग्रह राज्य विसल देव, तो ये हरिकेली नाटक के रचयिता हैं। तो इसको अभी अभी हम लोग देखें। अब अगर कोई ये पूछ दे कि अढ़ाई दिन का जो झोपड़ा मस्जिद है इसका निर्माण किसने करवाया था, तो इसका निर्माण किसने करवाया था? तो ये कुतुबुद्दीन ऐबक होगा। क्या किसने कराया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण करवाया था। और कब करवाया था? तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में करवाया था। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने अढ़ाई दिन के झोपड़ा मस्जिद का निर्माण करवाया था अफगान सेनापति मोहम्मद गोरी के आदेश पर। हिंदू विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक दाय भाग के रचयिता थे। दाय भाग जो है ये हिंदू विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक है और इसके रचयिता कौन थे? तो मनु, जीमूतवाहन, विज्ञानेश्वर, इनमें से कोई नहीं। तो हिंदू विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक दाय भाग के रचयिता जो हैं ये कौन थे? तो ये जीमूतवाहन थे। कौन थे? जीमूतवाहन। अगर हम लोग बात करें यहाँ पर दाय भाग की, यानी दाय भाग जो है इसके रचयिता कौन है? तो जीमूतवाहन है। तो दाय भाग को और क्या कहा जाता है? तो इसे जीमूतवाहन कृत्य के नाम से भी जाना जाता है। दाय भाग को जीमूतवाहन कृत्य के नाम से भी जाना जाता है और इस मत का प्रचार जो है वो बंगाल में हुआ था। रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन खिलजी की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है। उनके पति का नाम है। रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन खिलजी की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है। तो उनके उनके पति का नाम क्या था? उनके पति का नाम राजा मान सिंह, राणा रतन सिंह, महाराणा प्रताप सिंह या फिर रंजीत सिंह। तो उनके पति का नाम क्या था? रानी पद्मिनी के पति का नाम क्या था? तो इनका नाम था राणा रतन सिंह। नौवीं सदी में भारत आए अरब यात्री सुलेमान ने किस साम्राज्य को रूहमा कहकर संबोधित किया था? रूहमा कहकर के संबोधित किया था 19वीं सदी में आए भारत आए अरब यात्री सुलेमान ने, तो किस साम्राज्य को रूहमा कहकर के संबोधित किया था? राष्ट्रकूट को, सेन को, पाल को या फिर प्रतिहार को? तो रूहमा कह करके उसने किसे संबोधित किया था? पाल को। किसे? पाल राजवंश को। विक्रमशिला केंद्र के संस्थापक का नाम है। विक्रमशिला केंद्र के संस्थापक का नाम क्या है? नेपाल, नरेंद्रपाल, देवपाल, धर्मपाल। विक्रमशिला केंद्र के संस्थापक का नाम है, तो विक्रमशिला केंद्र के संस्थापक का नाम क्या है? तो इनका नाम है धर्मपाल। क्या नाम है इनका? धर्मपाल। अब अगर कोई पूछ दे कि विक्रमशिला जो है ये कहाँ पर है, विक्रमशिला कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर है? ये बिहार में है। कहाँ पर है? बिहार में। और बिहार के कहाँ पर? तो भागलपुर में है। बिहार में, बिहार के भागलपुर में विक्रमशिला जो है ये स्थित है। किस प्रतिहार शासक ने आदि वराह की उपाधि धारण की? वो कौन सा प्रतिहार शासक था जिसने आदि वराह की उपाधि धारण की? नागभट्ट द्वितीय, मिहिर भोज, नागभट्ट प्रथम, इनमें से कोई नहीं। तो आदि वराह की उपाधि किस प्रतिहार शासक ने धारण की थी? तो ये थे मिहिर भोज। कौन? मिहिर भोज। निम्नलिखित में से किस मंदिर परिसर में एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है जिसे भारत की विशालतम नंदी मूर्ति माना जाता है? निम्नलिखित में से किस मंदिर परिसर में एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है जिसे भारत की विशालतम नंदी मूर्ति माना जाता है, इन्हें सबसे विशाल नंदी की मूर्ति माना जाता है? तो ये किस मंदिर में है? कंदारिया महादेव मंदिर में, लेपाक्षी मंदिर, बृहदेश्वर मंदिर या फिर लिंगराज मंदिर। किस मंदिर में सबसे बड़ी यानी सबसे विशालतम नंदी की मूर्ति है? तो ये कहाँ पर है? तो ये कंदारिया महादेव मंदिर में है। कहाँ है? कंदारिया महादेव मंदिर। अब हम लोग यहाँ पर कंदारिया महादेव मंदिर के बारे में कुछ जानते हैं। तो ये खजुराहो के मंदिरों में सबसे विशाल मंदिर है, खजुराहो में है। और खजुराहो के मंदिरों में सबसे विशाल मंदिर जो है वो कौन सा है? तो कंदारिया महादेव का मंदिर है। और जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इसका निर्माण कब कराया गया था? तो इसका निर्माण कराया गया था 999 ईस्वी में। कब? 999 ईस्वी में इसका निर्माण करवाया था और राजा धंगदेव चंदेल ने इसका निर्माण करवाया था। किसने? तो राजा धंगदेव चंदेल ने, राजा धंगदेव चंदेल ने इसका निर्माण करवाया था। राष्ट्रकूट वंश की राजधानी थी, तो हमें बताना है कि राष्ट्रकूट वंश की राजधानी कहाँ थी? दिल्ली में, पाटलिपुत्र में, मालखंड मान्यखेत में या फिर कन्नौज में। तो राष्ट्रकूट वंश की जो राजधानी थी वो कहाँ पर थी? मालखंड या फिर मान्यखेत में इनकी राजधानी थी। राष्ट्रकूट वंश के बारे में हम लोग देखेंगे तो राष्ट्रकूट वंश की स्थापना जो है वो किसने की थी? तो राष्ट्रकूट वंश की जो स्थापना है वो दंती वर्मन या फिर दंती दुर्ग भी कहा जा सकता है, दंती वर्मन या फिर दंती दुर्ग नामक व्यक्ति ने क्या किया था कि राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। निम्नलिखित में से किसे एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त है? तो ये विजय सेन को, लक्ष्मण सेन को, धर्मपाल को या फिर देवपाल को। निम्नलिखित में से किसे नए संवत चलाने का यश प्राप्त है? तो ये लक्ष्मण सेन को नए संवत चलाने का जो यश है वो प्राप्त है। इन्होंने लक्ष्मण संवत की शुरुआत की थी। गीत गोविंद के रचनाकार जयदेव किसकी सभा को अलंकृत करते थे? विजय सेन, लक्ष्मण सेन, धर्मपाल या फिर देवपाल। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि गीत गोविंद की रचना किसने की है? तो ये जयदेव ने की है। किसने? जयदेव ने की है। अब यहाँ पर पूछ रहा है कि जयदेव किसकी सभा को अलंकृत करते थे, ये किसके दरबार में थे? तो ये लक्ष्मण सेन के दरबार में थे। किसके? लक्ष्मण सेन के दरबार में थे। किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? सोमपुर महाविहार का निर्माण किसने कराया था? धर्मपाल ने, विजय सेन ने, कुमार गुप्त ने या फिर हर्ष ने? किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? तो सोमपुर महाविहार का निर्माण कराने वाले कौन थे? धर्मपाल थे। कौन थे? धर्मपाल थे। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था, तो हमें बताना है कि राष्ट्रकूट वंश का जो संस्थापक था वो कौन था? तो राष्ट्रकूट वंश का जो संस्थापक था वो कृष्ण प्रथम था, इंद्र तृतीय था, दंती दुर्ग या दंती वर्मन था या फिर गोविंद तृतीय था, कौन था? तो राष्ट्रकूट वंश का जो संस्थापक था वो दंती दुर्ग या फिर दंती वर्मन था। भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली में निर्मित है? ये द्रविड़ शैली में है, वेसर शैली में है, नागर शैली में है या फिर इनमें से कोई नहीं। भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली से निर्मित है? तो ये किस शैली से निर्मित है? तो ये नागर शैली से निर्मित है। पाल वंश की राजधानी थी। पाल वंश की राजधानी कहाँ थी? कन्नौज, मुद्दगिरी या फिर मुंगेर, दिल्ली, इनमें से कोई नहीं। पाल वंश की राजधानी कहाँ थी? तो पाल वंश की राजधानी थी मुंगेर या फिर मुद्दगिरी। मुंगेर या फिर मुद्दगिरी थी पाल वंश की राजधानी। भारत में प्रथम आक्रमणकारी था। भारत में प्रथम आक्रमणकारी कौन था? मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद गोरी, कुतुबुद्दीन ऐबक, महमूद गजनवी। तो भारत में प्रथम आक्रमणकारी की अगर हम लोग बात करते हैं तो इनमें से कौन था जो कि भारत में प्रथम आक्रमणकारी था? तो ये था मोहम्मद बिन कासिम। कौन था? मोहम्मद बिन कासिम।
पाल वंश का संस्थापक था, पाल वंश का संस्थापक कौन था? धर्मपाल, देवपाल, गोपाल, इनमें से कोई नहीं। पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो पाल वंश का संस्थापक था गोपाल। कौन? गोपाल था। जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में है? जगन्नाथ मंदिर केरल में है, उत्तर प्रदेश में है, बंगाल में है या फिर उड़ीसा में है? जगन्नाथ मंदिर जो है ये किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है उड़ीसा में। कहाँ स्थित है? उड़ीसा राज्य में स्थित है जगन्नाथ मंदिर। त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेकर उत्तर भारत की राजनीति में हस्तक्षेप करने वाली और दक्षिण के उत्तर पर आक्रमण करने वाली दक्षिण की प्रथम शक्ति थे। त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लेकर उत्तर भारत की राजनीति में हस्तक्षेप करने वाले और दक्षिण से उत्तर पर आक्रमण करने वाले दक्षिण की प्रथम शक्ति कौन थे? विजयनगर, बहमनी, राष्ट्रकूट या फिर चोल, इनमें से कौन थे? तो ये कौन थे? ये थे राष्ट्रकूट थे। कौन थे? राष्ट्रकूट थे। पुरी में स्थित कोणार्क के विशाल सूर्य मंदिर के निर्माता थे। पुरी में जो विशाल सूर्य मंदिर है कोणार्क में, उसके निर्माता कौन थे? पुरुषोत्तम, चोलगंग, नरसिंह प्रथम, कपिलेंद्र। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि पुरी में स्थित जो कोणार्क का विशाल सूर्य मंदिर है, इसका निर्माण नरसिंह प्रथम ने करवाया था। नरसिंह प्रथम ये किस वंश के थे? नरसिंह प्रथम जो थे ये किस वंश के थे? तो ये गंग वंश के थे। गंग वंश के नरसिंह प्रथम ने कोणार्क के विशाल सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया था और इसका निर्माण तेरहवीं शताब्दी में किया गया था। कब किया गया था? तो तेरहवीं शताब्दी में, तेरहवीं शताब्दी में इसका निर्माण किया गया था। त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ और अंत किस राजवंश ने किया? प्रतिहार ने, राष्ट्रकूट ने, पाल ने या इनमें से कोई नहीं? त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ जो है और उसका अंत किस राजवंश ने किया? तो ये किसने किया? प्रतिहार राजवंश ने किया। त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ भी प्रतिहार राजवंश ने किया था और इसका अंत भी प्रतिहार राजवंश ने ही किया। अजय पाल संस्थापक थे। अजय पाल किसके संस्थापक थे? अजमेर के, चित्तौड़गढ़ के, अरवल के या फिर भरतपुर के? अजय पाल किसके संस्थापक थे? तो अजय पाल जो थे ये अजमेर के संस्थापक थे। किसके? अजमेर के संस्थापक अजय पाल थे। त्रिपक्षीय संघर्ष का आरंभ किस सदी में हुआ? तो त्रिपक्षीय संघर्ष का जो आरंभ है ये किस सदी में हुआ? छठी सदी में, नौवीं सदी में, आठवीं सदी में या फिर सातवीं सदी में? तो त्रिपक्षीय संघर्ष का जो आरंभ है ये आठवीं सदी में हुआ। किसमें हुआ? आठवीं सदी में हुआ।
तो ये जो त्रिपक्षीय संघर्ष है इसका आरंभ आठवीं सदी में हुआ और इसका समापन जो है ये दसवीं सदी के पास में हुआ। अब अगर हम लोगों से कोई ये पूछेगा कि त्रिपक्षीय संघर्ष में कौन-कौन से राजवंश शामिल थे, तो यहाँ पर हम बताएंगे कि क्या थे। पाल राजवंश था इसमें, प्रतिहार था और राष्ट्रकूट था। और क्या था? राष्ट्रकूट था। ठीक है, पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट ये तीन राज्य मिलकर के त्रिपक्षीय संघर्ष में भाग लिया था इन लोगों ने और इस प्रकार से इनका संघर्ष चलते रहा। निम्नलिखित में कौन कविराज के नाम से विख्यात था? मिहिर भोज, भुंज, भोज परमार या फिर सिंधुराज। तो कविराज के नाम से इनमें से कौन विख्यात था? तो भोज परमार जो है, भोज परमार ये कविराज के नाम से विख्यात थे। किस नाम से विख्यात थे ये? तो कविराज के नाम से भोज परमार विख्यात थे। त्रिपक्षीय संघर्ष की पहल किसने की? तो हमें बताना है यहाँ पर कि त्रिपक्षीय संघर्ष जो हुआ उसकी पहल किसने की? तो ध्रुव ने, नागभट्ट द्वितीय ने, वत्सराज ने या फिर धर्मपाल ने। तो त्रिपक्षीय संघर्ष की पहल जो है ये वत्सराज ने की। किसने की? वत्सराज ने। समरांगण सूत्रधार का विषय है। समरांगण सूत्रधार का विषय क्या है? योग शास्त्र, काव्य शास्त्र, स्थापत्य शास्त्र या फिर खगोल विज्ञान। समरांगण सूत्रधार का जो विषय है वो क्या है? तो ये विषय जो है ये है स्थापत्य शास्त्र। क्या है? स्थापत्य शास्त्र। किस पर स्वामित्व के लिए पाल, प्रतिहार व राष्ट्रकूट के बीच त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ? किस पर शासन के लिए यानी किस पर स्वामित्व के लिए इनके बीच में त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ? कन्नौज पर, दिल्ली पर, पाटलिपुत्र पर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो किस पर अधिकार के लिए राष्ट्रकूटों के बीच में त्रिपक्षीय, जैसे कि पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूटों के बीच में त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ, तो ये किसके लिए हो रहा था? कन्नौज के लिए, कन्नौज पर अधिकार करने के लिए। किस शासक के राज दरबार में जैन आचार्य हेमचंद्र को संरक्षण मिला? तो जैन आचार्य हेमचंद्र को संरक्षण किसके दरबार में मिला? तो कुमारपाल के, जय सिंह सिद्धराज के, ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमारा सही जवाब जो होगा वो क्या होगा? ए और बी दोनों, यानी कुमारपाल के भी और जय सिंह सिद्धराज, इन दोनों के राज दरबार में जैन आचार्य हेमचंद्र को संरक्षण मिला।
निम्नलिखित शहरों में से किसमें लिंगराज मंदिर अवस्थित है? लिंगराज मंदिर जो है ये कहाँ पर अवस्थित है? कोलकाता में, श्रवण बेलगोला में, भुवनेश्वर में, बीजापुर में। निम्नलिखित शहरों में से किसमें लिंगराज मंदिर अवस्थित है? तो ये अवस्थित है कहाँ पर? तो ये अवस्थित है भुवनेश्वर में। कहाँ पर? भुवनेश्वर में। वह प्रथम भारतीय शासक कौन जिससे तुर्क आक्रांता मोहम्मद गोरी का सामना हुआ और उसने मोहम्मद गोरी को परास्त कर दिया? वो प्रथम भारतीय शासक कौन था जिससे तुर्क आक्रमणकारी मोहम्मद गोरी का सामना हुआ और उसने मोहम्मद गोरी को परास्त भी कर दिया? तो ये कुमारपाल थे, जय सिंह सिद्धराज थे, भीम प्रथम थे या फिर भीम द्वितीय थे। वो कौन थे? तो ये थे भीम द्वितीय। कौन थे? भीम द्वितीय थे। नैषेध चरित व खंडन खंड खाद्य के रचयिता श्री हर्ष किस शासक के राजकवि थे? नैषेध चरित व खंडन खंड खाद्य के रचयिता श्री हर्ष किस शासक के राजकवि थे? तो ये चंद्रदेव के थे, जयचंद के थे, पृथ्वीराज तृतीय के थे या फिर कुमारपाल के थे? तो हम सबसे पहले इस चीज को देखेंगे कि नैषेध चरित की रचना किसने की? तो श्री हर्ष ने की। और यहाँ पर खंडन खंड खाद्य की रचना किसने की? तो ये भी श्री हर्ष ने की। अब हमें बताना है ये कि ये किस शासक के राजकवि थे? तो ये थे जयचंद के राजकवि थे। किसके? जयचंद के राजकवि थे। किस शासक ने लिंग कालिंजर के अजेय दुर्ग का निर्माण कराया? कालिंजर के कालिंजर के अजेय दुर्ग का निर्माण किस शासक ने कराया? धंगदेव ने, गंडदेव ने, नन्नुक चंदेल ने या फिर यशोवर्मन ने? किसने कराया? तो ये धंगदेव ने कराया। किसने? धंगदेव ने कराया था कालिंजर के अजेय दुर्ग का निर्माण। किसकी राज्यकाल में लक्ष्मीधर ने कल्पद्रम या कत्य तहलक्ष्माधर ने कल्पद्रुम या कृत्य कल्पतरु नामक विधि ग्रंथ की रचना की? तो ये गोविंद चंद के, चंद्रदेव, जयचंद या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा गोविंद चंद। क्या होगा? गोविंद चंद्र। निम्नलिखित में वह कौन सा संवत है जो कलचुरियों द्वारा प्रयुक्त किए जाने के कारण कलचुरी संवत भी कहलाता है? कलचुरियों के द्वारा प्रयुक्त किए जाने के कारण इसे कलचुरी संवत भी कहा जाता है। तो ये कौन सा संवत है? शक संवत, त्रैकूटक संवत, विक्रम संवत या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमारा जो सही जवाब हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? त्रिकूटक संवत। क्या हो जाएगा? त्रिकूटक संवत। त्रिकूटक संवत जो है ये कलचुरियों द्वारा प्रयोग किया जाता था और इस कारण से इसे कलचुरी संवत भी कहा जाता है। तो इस प्रकार से हमने राजपूत काल से संबंधित कुछ प्रश्नों को यहाँ पर देखा। इसी प्रकार के और भी वीडियोज के लिए आप लोग चैनल के साथ में बने रहिए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।